मथुरा के गनेश तीला मंदिर सहित भगवान गनेश के मंदिरों में सिवायत द्वारा महाभिशेक के साथ साथ पूजा अर्चना की जा रही है। वही मंदिरों में भगतों का ताता लगा हुआ है। बतादे मथुरास्थित गनेश तीला और विघनेहरता श्री गनेश का मंदिर दुलहन की तरहे सजाया गया है। मंदिर प्रांगर में हजारों श्रधालूओं का आगमन हुआ है। यहां आने वाले भक्त श्री गनेश भगवान के दर्शन कर अपने आपको धन्य महसूस कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो यहां मंदिर अति प्राचीन यानि की माना जाए तो श्री कृष् पुजा के लिए हम लोगों आया है और हम लोग हर साल पुजा करते हैं। तो आप कितने लोग वहां से आए हैं और क्या विशिष आपने यहां देखा है। जो है इसमें अब बिंदाबन में रहता है तो इसमें जो गनेश पुजा का जो फेस्टिबल है उसके चलते हम और से बिंदाबन आया है बिंदाबन से इधर में यहां आज गड़ेश चतुरती का दीने तो क्या बिंद्शिष पूजा आपने दिखा है। जो इसका स्थान का तो महत्तों में बहुत ज़्यादा हैAL किसेञद जी कि अपने पूजा किया थे राधेख Алеटयमी इधर में पूजा किया है तो इसका स्थान का बहुत बढ़ा महत्तों है तो इसका अगर आप दुसराय टेंपेल भा जो पूजा होता है उसका comparison अब नहीं कर सकता है हम लोग हर मायने चतुत्ति का रोज सुखला चतुत्ति में इधन में आके पूजा करते है उनके सब घरों में सुखाश काम जो होती रहे और उनके जो भी परवार में बिगन बादाए है उन सब को ठवली नश्ट करें और धन्धान पुत्र पुत्राद से सब को युखत करें बात करें अगर इनकी इतियास की तो इनका जो यह सास्वरों अभी बढ़णान है यह स्वाइम मतलब भूमी से परकट है इनका कोई यह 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 महाराज गनपती है यह स्थान है और भावान गनपती की महिमा मैं क्या को तो बिग्जयमान ने गड़ी जी महाराज यह स्थान है यह स्थान का बदलता रहा है क्योंकि काफी प्राचीन स्थान है समय समय पर इसका जीरोधार होता रहा है तो यह जो बीच का यह पूर्शन है यानि कि यह जगमोन और शाकुली का निजमंदर है यह हजारों बर्स पुराना है वागी इस स्थान में समय समय पर परवरतन होते है अगर जालों के अगर हम बात करें तो क्या उनको आज के दिन मतलब करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए आज के दिन गड़ाईशी का जन्मु सवय तो भावान गणपदी का सबसे पहले अपना इस नालादी से निपरत होकर घर में और गणपदी का पूजन करना चाहिए उसमें भावान गणपदी के अनेकानिक ध्यान है उनका अथरुसीत का पाट है शंकत नागर शूत का पाट है और भावान गणपदी के मंदर में या अपने घर में जहां भी स्थापित हैं उनकी पूजा आर्षिना करके अपने बच्चों को भी उई सुछा देनी चाहिए जो ठाकुर जी से जैसी कामना लेके आता है जो बिद्यारती अफको ध्याकी प्राप्ती होती है जिसको धन की आवशकता है उसको धन देती है और जिसको जो है ठाकुर यस और कीर्थी के वाल करने वाले हमान गणपदी महाराज सुछा बंदे पूब्य तरीकी से दोलन की तरह सजागे आए जी और विशेत बंदारागी का आईयन मुर्ता है आज अभी 11 वजे पर महाविशिक का आयूजन है महाविशिक जिसमें कि दूद धाई घी शैद और इन सब समिक्रियों से अने को खंगा जल युमना जल पुलाप जल अने को इत्रों से भगवान गरपती कराये जाएगा तदुब्रांथ उनका भव्य शेंगार होगा फूल बंगला और फृषाद चपन बुख का आयूजन सामकू पांच वजे पे महारती और भजन संदाग करें अगर बात करें तो लगवग कितने से दालू अपी होगी है आज के दिन में करीब 15 यार 10-15 यार क्योंकि सामकू पांच वजे की बाद में जिससे में भवान का चपन बुख सजे जाएगा तरणास सजे जाएगा फूरा मंदर भव्य तरीके से त्यार होगा उससे में पूह सताल लगता है